Hello Everyone, Welcome to Jiddi Birds तो आज के इस वीडियो में हम आयत का छेतरफल तथा परिमाप निकालना सीखेंगे तो सबसे पहले हमें आयत के इंट्रोडक्शन यानि की परचय को समझना पड़ेगा तो यहाँ पे सबसे पहले आयत के परिभासा को समझेंगे यानि की आयत किसे कहते हैं ये जानेंगे तो यहाँ पे लिखा गया है चार भुजाओं से घिरी हुई वह बंद आक्रिती जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर हो तथा परतेक कोन 90 डिगरी के बराबर हो उसे हम आयत कहते हैं तो यहाँ पे मैंने आयत का फिगर बना के रखा है तो इसमें क्या बोल रहा है चार भुजाओं से घिरी हुई वह बंद आक्रिती जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर हो तो यहाँ पे देखिए A, B और D, C ये आमने सामने की भुजाएं हैं तो ये दोनों आपस में क्या होंगी? बराबर होंगी क्योंकि A, B के सामने की भुजाएं है और D, C के सामने की भुजाएं बराबर होंगी अगर A, B दस मीटर है तो D, C भी क्या होगा? दस मीटर ही होगा अब यहाँ पे देखिए A, D और B, C ये भी आपस में समान होंगी यानि की बराबर होंगी अगर ये भुजा, A, D, 7 मीटर होगी तो B, C भी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? 7 मीटर और यहाँ पे क्या दिया गया है? तथा परतेक कौन 90 डिग्री के बराबर हो उसे हम आयत कहते हैं तो यहाँ पे आयत में 4 कोन होता है और 4 कोनों का माप कितना होता है? 90 डिग्री यानि की सम कोन के बराबर होता है तो यहाँ पे यह जो है कोन A यह भी 90 डिग्री के बराबर होगा यह भी 90 डिग्री के बराबर होगा ये भी 90 degree के बरावर होगा और ये भी 90 degree के बरावर होगा ये जो symbol है यानि कि ये जो sign है ये 90 degree को indicate करता है ये symbol कहीं भी लगा होगा तो आपको समझना है 90 degree तो अब देखिए हम यहाँ पे आयत का छेतरफल और परिमाप निकालना भी सीख लेते हैं तो आयत का छेतरफल जो होता है यहाँ पे लिखेंगे हम आयत का छेतरफल तो आयत का छेतरफल होता है लंबाई गुना चोराई या फिर आप इसे इस तरीके से भी यहाँ पे लिख सकते हैं L गुना B L का मतलब होगा लंबाई B का मतलब होगा चौराई तो यहाँ पे आपको एक चीज और समझना होगा आयत में जो सबसे बरी भुजा होती है उसे हम लंबाई कहते हैं तो यहाँ पे A, B और D, C क्या है? लंबाई है और जो छोटी भुजा होगी उसे हम क्या कहते हैं? चौराई कहते हैं तो A, D और B, C क्या हो जाएगा हमारा? चौराई हो जाएगा तो यहाँ पे लंबाई क्या हो जाएगा? 10 मीटर तो लिखेंगे 10 मीटर गुना चौराई कम आप कितना हो जाएगा? 7 मीटर तो यहाँ पे लिखिए 7 मीटर अब इसका गुना करेंगे 10 से 7 में गुना किजिए कितना आ जाएगा 10, 7, 70 अब एक चीज यहाँ पे आपको समझना है यहाँ भी मीटर है, यहाँ भी मीटर है तो यह क्या हो जाएगा मीटर स्क्वार आपको एक चीज हमेशा ही ध्यान में रखना होगा किसी भी चीज का अगर हम छेत्रफल निकालते हैं तो जो यूनिट आता है वो मीटर में हो या फिर सेंटी मीटर में हो वहाँ पे हम क्या लगाते हैं वर्ग यानि की स्क्वार लगाते हैं अब इसके बाद में हम क्या करेंगे आयत का परिमाप निकालना सीखेंगे तो यहां पर हम लिखेंगे आयत का परिमाप तो आयत का परिमाप बराबर होता है 2 इन टू लंबाई प्लस चौराई या फिर आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो 2 into L plus B तो सबसे पहले यहाँ पे हम परी माप को समझेंगे यहाँ पे देखिए परी माप परी माप का मतलब क्या हुआ परी जोर माप तो यहाँ परी का मतलब क्या हुआ चारो तरफ और map का मतलब क्या हुआ दूरी यानि कि आयत का जो परिमाप है यहां पे क्या हो जाएगा यजो आयत बना हुआ है इसके चारो तरब की दूरी तो अब आयत का परिमाप हम आसानी से निकाल सकते हैं तो यहां पर आयत का परिमाप निकालेंगे 2 into लंबाई प्लस 4 तो लंबाई क्या है 10 मीटर यहाँ प्लस है तो प्लस का sign दीजीए 4 क्या है 7 मीटर तो यहाँ पे लिखेंगे 7 मीटर अब इसके बाद में यहाँ पे क्या करेंगे 2 into 10 मीटर में 7 मीटर को जोर दीजी कितना आ जाएगा यह 17 मीटर अब देखिए यहाँ पे कोश्ट लगा हुआ है इसका मतलब क्या होगा 2 से 17 मीटर में गुना करेंगे तो 17 मीटर से 2 में गुना किजे कितना आ जाएगा 17 दुना 34 मीटर तो यही हमारा क्या हो जाएगा एंसर हो जाएगा तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्टन दिया गया है यदि किसी आयत की लंबाई 5 सेंटी मीटर तथा चौराई 3 सेंटी मीटर हो तो आयत का छेतरफल एवं परिमाप ग्यात करें तो मैंने आपको बताया था जो बरी भुजा होगी वो लंबाई होगी और जो छोटी पुजा होगी वो चौराई होगी तो यहाँ पे A, B और D, C क्या हो जाएगा लंबाई और A, D इसके बाद में B, C यह हमारा क्या होगा चौराई तो यहाँ पे A, B क्या हो जाएगा 5 सेंटी मीटर तो आयत में आमने सामने की पुजा बराबर होती है तो D, C भी 5 सेंटी मीटर अब इसके बाद में 4 आइ 3 सेंटी मीटर है तो A, D और B, C यह छोटी पुजा है तो यह हमारा चौराई हो जाएगा तो A, D क्या हो जाएगा 3 सेंटी मीटर तो BC भी 3 cm होगा तो ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा तो हमें क्या निकनलना है सबसे पहले आयद का छेतरफल तो आयद का छेतरफल क्या होता है यहाँ पे लिखेंगे आयद का छेतरफल बराबर लंबाई गुना चौराई तो यहाँ पे लंबाई क्या है पांच सेंटीमीटर तो यहाँ पे लिखेंगे पांच सेंटीमीटर गुना चौराई क्या है तीन सेंटीमीटर तो यहाँ पे लिखेंगे तीन सेंटीमीटर अब पांच से तीन में गुना करेंगे क्या आ जाएगा पांस्तिया 15 cm यहां भी है, cm यहां भी है तो क्या हो जाएगा? cm² क्योंकि छित्फल में हम हमेशा square लिखते हैं तो यहां पे आयत का छित्फल क्या निकल के आ गया? 15 cm² अब इसके बाद में हम क्या निकालेंगे? आयत का परिमाप तो सबसे पहले यहां पे formula लिखेंगे आयत का परिमाप बरावर 2 into लंबाई प्लस 4 2 into लंबाई क्या है? 5 cm तो लिखेंगे यहां पे 5 cm प्लस 4 कितना है? 3 cm तो यहां पे लिखेंगे 3 cm अब इसके बाद में इसे solve करेंगे 2 into 5 cm और 3 cm को जोड़ दिजिए कितना आजाएगा? 5, 3, 8 cm अब इसके बाद में क्या करेंगे? 8 cm से 2 में गुना करेंगे तो कितना आजाएगा? 8, 2, 16 cm तो यही हमारा क्या हो जाएगा? आयत का परिमाप और इसका जो छेतरफल होगा यानि कि यह क्या हो जाएगा? यह इसका छेतरफल हो जाएगा यह जितने दूर में आयत बना है उतना दूर का एरिया यही है तो यह क्या हो जाएगा? आयत का छेतरफल जो कि 15 cm स्कौाइर है और यहाँ पे देखिए इसके चारों तरफ की जो दूरी होगी वो क्या होगी 16 cm अब इसके बाद में second question में है यदि किसी आयत की लंबाई 12 मीटर तथा 4 आठ मीटर हो तो आयत का छेतरफल एवं परिमाप निकाले तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी पुजा होगी वो लंबाई होगी यानि की A, B और D, C कितना हो जाएगा 12 मीटर के बराबर तो यहाँ पे लिखेंगे 12 मीटर तो यह भी 12 मीटर होगा और छोटी पुजा यहाँ पे A, D और B, C है तो यह हमारा चौराई हो जाएगा तो चौराई कितना दिया गया है आठ मीटर तो यहाँ पे लिखेंगे आठ मीटर ये भी आठ मीटर हो जाएगा तो यहाँ पे लंबाई और चौराई हमें पता हो गया है तो यहाँ पे लिखेंगे हम आयत का छेतरफल तो आयत का छेतरफल क्या होता है लंबाई गुना 4 तो यहां पे लंबाई क्या है 12 मीटर तो लिखें यहां पे 12 मीटर गुना 4 तो लिखेंगे यहां पे हम 8 मीटर अब 12 से 8 में गुना कीजिए कितना आ जाएगा 12,8, 96 तो यहां पे लिखेंगे 96 में मीटर से मीटर में गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा मीटर स्क्वाइर यानि कि छेत्रफल में हमेशा स्क्वाइर यानि कि वर्ग लिखते हैं तो यहां पे आयत का जो एरिया है ये इसे ही छेत्रफल बोलते हैं तो ये क्या आ गया हमारा 96 मीटर स्क्वायर अब इसके बाद में हमें क्या निकालना है आयत का परिमाप तो लिखेंगे परिमाप आयत का जो परिमाप होता है वो होता है 2 इंटू L प्लस B तो इसे भी सॉल्फ कर लेते हैं यहाँ पर 2 इंटू L यानि कि लंबाई कितना है 12 मीटर तो लिखेंगे यहाँ पर 12 मीटर प्लस है तो प्लस का साइन दीजिए B यानि कि 4 आई तो AD 4 आई है जिसका माप क्या है 8 मीटर तो लिखेंगे यहाँ पर 8 मीटर अब इसके बाद में 2 इंटू 12 मीटर और 8 मीटर को जोड़ दीजिए 12 मीटर क्या हो जाएगा 20 मीटर अब 20 मीटर से 2 में गुना कीजिए कितना आ जाएगा 20 दुना 40 मीटर तो यही आयत का क्या हो जाएगा परिमाप यानि कि यह जो आयत बना हुआ है और इसके जो चारो तरब की दूरी है उसका माप कितना हैगा 40 मीटर तो आई होप आपको आयत का छेतरफल और परिमाप बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा तो इस तरीके का यूज करके आप आयत का छेतरफल और परिमाप निकाल सकते हैं